हाई हम साक्षी वेलकम टू आच चैनल जहां हम लाते हैं इंटर्टेन्मीन से जुड़ी कुछ लेडिस अपडेट आपको बता दे कि देश भर में करोना वाइरिस की दूसरी लहर से ना जाने कितने लोगों की जाने जा चुकी हैं जिस तरह से लोग लगतार करोना वाइरिस से संक्रमित पाए जा रहे हैं उसकी वज़त से देश की चिकित सा वेवस्था भी फेल हो चुकी है हाला कि इसी बीच में फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े कई लोगों ने देश में महामारी से परिशान लोगों की मदद करने का फैसला किया है करोना महामारी का असर फिल्म इंडस्ट्री पर भी बहुत बढ़ा है और इसका असर साफ दिख भी रहा है सिनमा हौल बंद होने की वज़े से फिल्मों की रिलीज सिनमा हौल में नहीं हो पा रही है अब इसी बीच खबर सामने आ रही है कि इस वाइरस पर अब बॉलिवूर्ड फिल्म निर्मान करने वाले हैं जी हाँ इस तरह के वाइरस पर हॉलिवूर्ड में फिल्म बन चुकी है बता दे कि अब करोना वार्ष जैसी महामारी में हॉलिवूर्ड फिल्म इंडरस्ट्री ने अब तक ना जाने कितनी फिल्मों का निर्मान किया है भारत में भी अब ऐसी ही फिल्म बनने जा रहे हैं जिसमें अमिताब बच्चन देपिका पादुकोन प्रभास जैसे कलाकार मुख्य किरदार में नजर आने वाले हैं आपको बता दे कि ये कलाकार साउथ फिल्म इंडरस्टी के डारेक्टर नागश्विन के साथ एक फिल्म में काम करने वाले हैं खबड़े ऐसी हैं कि नागश्विन द्वारा निर्देशित फिल्म में प्रभास मुख्य किरदार में दिखाई देंगे और इस फिल्म की कहानी दो हजार पच्चास की दुनिया दिखाएगी प्रभास की फिल्म लाजर देन लाइफ करदार को अदा करते हुए नज़र आएंगी फिल्म में अमिताब बच्चन की धमाकेदार एंट्री होगी ऐसे में आप लोग इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं थाइंक यू सो माच की वाचेंग पर मो इंट्रीमेंट न्यूस अनपडेट